हेलो एब्रिबन माइनम इस मिधावी भारगव और आज मैं आपके सामने विटमिन्स को याद कने के लिए बहुत ही शांदा ट्रिक लेके आई हूँ तो चलिए शेशन को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखते हैं कि विटमिन्स क्या होता है विटमिन एक प्रकार का और्ग हम टाइपस और विटमिन की बात करें तो इसके दो टाइपस होते हैं फैट solubile, water soluble. फैट solubile जो fat में dissolved हो, water soluble which are dissolved in water. फैट soluble की ट्रिक है कीड़ा, K stands for vitamin K, E stands for vitamin E, D stands for vitamin D & A stands for vitamin A. Water Solublil में जो block letter से लिखा है और बात इस B और C, वो water soluble की ट्रिक है, चाह भी. अगर हम अपनी trick 2 की बात करें तो guys यह जो list दी है प्लीज आप इसको mug up कर लें यह बहुत ही ज़्यादा crucial है सबसे पहले vitamin और उनके scientific name vitamin A, C, D, E, K इसकी trick है race to Nepal race to Nepal R for retinol A for ascorbic acid C for calciferol E for tocopherol and for naphtha qunone इसको आप 2-3 बार पढ़ेंगे इसकी आपको बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाएगा race to Nepal I am repeating guys race to Nepal अब आपको यह जरूर नोट कर लेना है कौन से ऐसे vitamin है जैसे suppose आप से question पूछ लिया जाएगा vitamin B4 का scientific name बताईए तो आपको यह याद रखना है between B4, B8, B10, B11 यह vitamin exist नहीं करते हैं कि कोई भी scientific नाम भी नहीं है तो आपको यह बहुत अच्छे से याद कर लेना है between B4, A, B10, B11 यह exist नहीं करते हैं vitamin B1 यह आपको vitamin दिया है और उसके scientific name दिये हैं यह भी आपको याद कर लेने है इसकी जो trick है तारी ना ने 1, 2, 3 यह जो है यह vitamin B1, B2, B3 है पापी बाई से 5, 6, 7 विट में B5, B6, B7 non-foldable foldable B9 यानि folic acid 12 यानि कंबल B12 कंबल खरीदे तारी ना ने पापाई बाई से non-foldable 9, 12 कंबल खरीदे ठीक आपको simply याद हो जाएगा आप इसे 2-3 बाई पढ़िए तारी ना ने 1, 2, 3 पापाई बाई से 5, 6, 7 non-foldable non-foldable non-cov9 से याद कर सकते हैं 12 कंबल खरीदे vitamin B12 कंबल खरीदे यानि कोबोलीमिन फिर आपको यह जरूर याद कर लेना है कि कौन से vitamin से उनसे क्या हमारी disease होती है उसके क्या-क्या symptoms है यह बहुत पूछा जाता है जैसे vitamin A से loss of vision होता है B1 से very very होता है C से scurvy होता है D से rickets होता है calcium bone tooth decay iodine से guiter होता है और iron से anemia होता है और इसके symptoms ज़रूर पढ़ लिजेगा यह पूछे जाते हैं प्लीज आप इस अपनी notebook में note कलिजे तो अब हम अपते session का end करते है please smash the like button comment below and share my session और अब मैं English की भी सोच रहे कि कुछ videos लेकिया हूँ जिसमें जो rules है 120 rules रहेंगे वो एक साथ रहेंगे तो उसके भी आप notes ज़रूर बना लिजेगा तो thank you guys